असलाम अलेकुम मैं विल्किस मंसूर आज मैं मैंने किचन में बनाने जा रही हूं मिठी मठी यह देखें मिठी मठी बनाने के लिए मैंने यह चार कटोरी मैदा ले लिए और यह ले लिए है मैंने सूजी यह मैंने एक कटोरी नहीं लिए एक कटोरी से थोड़ी सी कम है यह में नार्यल का बरोदा होता है लिया है यह लगभग मेरा 50 ग्राम होगा और एक चमच ले लिए मिने सोंप और देखें एक कटोरी में चीनी ले लिए और एक कटोरी में इसमें डूर डाल लोगी दूद दाल लिया है और इस चिन्य को मैं अच्छी तरह से मिला लेती हूं थोड़ा से इसको मैं धलका सा गरम कर लूँ दूद को और इसको आज इसको अच्छी तरह से मिला लेती हूं सारे चिज्जों को देखे पहले हमें इसको बिना पानी के ऐसे ही मिलाना है घी के साथ देखे हमने इनको मिला लिया है बलकुल अच्छी तरह से अब मैं इसमें डालूंगी यह दूद और चिन्य और इसको अच्छी तरह से मिलाते जाओंगी तोड़ा तोड़ा डालते जाओंगी और और यह देखे मैंने इसको अच्छी तरह से बूंद के बिल्कुल तयार कर लिया है और यह मैंने तयार करके कम सकम आदे गंटे के लिए रख दिया था आदे गंटे के बाद यह मेरा टाइवा हो गया है अब देखे अब हम यह अपनी मठिया बनानी शुरू कर देते हैं अब देखे इस तरह से इतना टातो होगी एक साइट से और इसको अच्छी तरह से करिए हमारा थोड़ा केड़ा ही उनावा है पतला नहीं है और यह इसको इस तरह से रखके और इसको बेल लीजिए जरूरी नहीं के गोली बने हमारी रोटी गोल बनना जरूरी नहीं है किसी भी तरह की बनाएं आइए देके हमारी रोटी उन्हु पिर्कल कें तयार हो गई है आइए इसकिए तरह आइए अब हम इसको काट लेते हैं इसकी मदद से अब हम इसको काट लेंगे आपके पास अगर कटर हो तो आप इससे भी काट सकते हो इंक कटर से सारी रोटे हम इसी तरह से काट लेते हैं देखिए इसको हटा दीजिए जो हमारा इकटावा हिस्सा है काट अफक्या तरह जिया वाकि इसका है आपड़ा में रख लेगे मां रहा लेंगे हैं अब हम एक ररोटियोर बना लेते हैं यह कि js one nagu ए मीज़रा को चुका है ज़्यादा घरण नहीं हुआ है कि इसको जादा घरम घह नहीं डालना है पर गैस को आप लूप एड़नीं पर ही रखें कि आई प्लेम पर यह जल्दा जल्दि और यह अंदर से बिल्कुल कची ra जाती है तो इनको खाने में मज़ा नहीं आता जिदना इनको लोग लें पर सेकेंगे यह उतनी ही ज्यादा टेश्टी बनेंगी देखे एक साइट से हमारे ये मठ्या भी कुल सीख गई है अब हम इनको दूसरी साइट से बदल देंगे अब हम दूसरी साइट से बदल गई है इनको देखें हमने सारी मठ्या बदल दी है अपनी ओर फ्लेम पर हमने गैस करके रखा हुआ है यह मठ्या बहुत अच्ची मठ्या सीखती है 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 हैं हाइफ लें पर से क्या होता है तो पूर्पूरी बनती है और अंदर से बहुती क्रिस्पी निकलती है और हाइफ लेंपर उपर से तो मतलब थोड़ी कड़क रहती है लेकिन अंदर से कच्छी रहती है कि अच्छा कलर आया है इनका आप देख सकते हो अच्छा कलर आया है इनका आप देख सकते हो कि हमने सारी मठ्या निकाली एक टीसू पेपर पर और हम इनको फिर दुबारा से डाल देते हैं और देखिए हमने यह दुबारा से डाल दी है चार कटोरी आटे में काफी सारी मठ्या बन जाएंगी चार कटोरी मैदा का मतलब है हमारी लगबग आधा किलो मैदा थी देखिए यह मठ्य भी हमारी अच्छे से सिख गई है और इनको आप चाय तो कितने भी दिन रख सकते हैं आप इनको एक महिना रख सकते हैं दो महिने रख सकते हैं पंदरे दिन रख सकते हैं यह खराब नहीं होती है अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करना मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना अगर आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखना अब मेरे तरीके से मठे जरूर बनाना अल्ला आप आप आप